चलिए, एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो आपके साथ आज हम शेयर करते हैं। फिर पॉलिटी में तो हम एक कदम और आगे बढ़ेंगे ही। जब हम पॉलिटी में एक कदम आगे बढ़ेंगे आज तो क्या पढ़ेंगे रीटा? सबऑर्डिनेट कोर्ट्स। बहुत अच्छा प्रेजेंस ऑफ माइंड है। उसके पहले एक खबर को हम समझते हैं, इसका इंडिविजुअली क्लिप बना लेंगे। देखिए, 2017 में देश की सरकार ने, भारत सरकार ने, जिसे हम नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट भी कह देते हैं, उन्होंने एक चार मेंबरी कमीशन बनाया था। 2017 में कॉन्स्टिट्यूट हुआ ये कमीशन। इसका नाम है Rohini Commission. Rohini Commission इसका नाम इसलिए था क्योंकि दिल्ली हाई कोर्ट से retired chief justice G Rohini इस कमीशन के चेयरमैन थे। कमीशन किस वजह से बनाया गया था, उसका पर्पस क्या था? So Rohini commission for OBC sub categorisation, OBC other backward caste या अदर बैकवर्ड क्लास जिसे हम कहते हैं, उसके तहत अगर हम देखें तो हमारी कंट्री में 27% कोटा दिया जाता है। हमारे देश में schedule caste, schedule tribe, OBC main अगर लें तो ये तीन तरह के कैटेगराइजेशंस, कोटास एग्जिस्ट करते हैं। गवर्नमेंट जॉब्स में और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में जो सीट्स होती हैं for the purpose of education, उसके लिए ये कोटास एग्जिस्ट करते हैं। इसमें से ओबीसी का आपको पता है बहुत बड़ा महत्व इसलिए भी है क्योंकि हमारे देश में <clears throat> बीपी मंडल, बीपी मंडल की अध्यक्षता में जो मंडल कमीशन बनाया गया था, सबसे पहले जनता पार्टी की सरकार के समय पर, उस जनता पार्टी की सरकार के समय में बने उस मंडल कमीशन ने ये रिकमेंडेशन दी थी कि हमें 27% कोटा प्रोवाइड करना चाहिए ओबीसी को, बीसी को, बीसी को, बैकवर्ड कास्ट को, बैकवर्ड क्लास को हमें ये कोटा देना चाहिए। आप ये जानते हैं कि उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे, नाइनटीन नाइन्टी, नाइनटीन नाइन्टी वन का दौर भारत की राजनीति में गरमाया रहा मंडल कमंडल की राजनीति। उस समय की लगातार बन रही कई सरकारें, जिनमें से कि वीपी सिंह की सरकार, वीपी सिंह ने यह कमिटमेंट कर दिया, विश्व प्रताप सिंह ने, कि मैं मंडल कमीशन की सिफारिशों को लागू कर दूंगा और ओबीसी कोटा दे दिया जाएगा। और जिसके खिलाफ बीजेपी अगर देखें तो उन्होंने अपनी कमंडल की राजनीति, यानी कि राम जन्मभूमि राम मंदिर बनवाने को लेकर के रथ यात्रा निकालने का काम किया था उस समय में लाल कृष्ण आडवाणी ने। तो उनकी रथ यात्रा कमंडल जो ऋषि मुनि पकड़े रहते हैं, तो इसे ऐसा नाम दिया जाता है मंडल कमंडल की राजनीति का दौर। फाइनली कोटा दिया गया, उसको चैलेंज किया गया और आप सब जानते हैं इंदिरा साहनी का केस 1992 का ऐतिहासिक सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट, जिसके तहत ये कहा गया कि जो कोटा दिया गया है वो कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है, उसे ख़त्म नहीं किया जा सकता। लेकिन हाँ, एक सीलिंग लगा दी जाती है कि आम परिस्थितियों में जब तक कि बहुत खास कोई परिस्थितियाँ उत्पन्न ना हो जाएं, मैक्सिमम कोटा हर कैटेगरी का मिला करके 50% से ऊपर नहीं जा सकता। S C, S T, O B C जितने भी तरह के आपको कोटे देने हैं 50% से अबव नहीं जा सकता। 50% से अबव नॉन कोटा सीट्स रहेंगी, ऐसा कहा गया। लेकिन इसमें भी अगर जब तक कोई बहुत खास परिस्थितियां ऐसा वारंट नहीं करती, बहुत खास परिस्थितियों में जाता है और कई राज्यों में वो गया भी है, ये मैं आपको क्लियर कर दूं, लेकिन ये कहा गया है। अब उसके तहत ओबीसी कोटा चलता रहा। लेकिन हमने अब ये देखा है, आज इस बात की भी तो मांग चल रही है देश भर में कि जो शेड्यूल कास्ट का कोटा है उसमें भी जो अब धन संपन्न शेड्यूल कास्ट हो चुकी हैं, जिनका स्तर बढ़ चुका है, यानी कि जो पति पत्नी दोनों ही, या मान लीजिए कोई एक उनमें से अच्छी सरकारी नौकरियां पा करके अपने स्तर को आगे बढ़ा चुका है, बच्चों को अच्छी शिक्षा दे चुके हैं और बच्चे अच्छी शिक्षा की वजह से आज अच्छे लेवल पर कम्पीट कर सकते हैं। अब वो जो कोटा है वो तो वहीं खड़ा है, मान लीजिए साढ़े सोलह percent, sixteen point five, sixteen point seven के अराउंड एक कोटा। उसमें से अब ये कहा जा रहा है कि जो भी आज भी बहुत ज़्यादा सोशली इकोनॉमिकली डिप्राइव्ड क्लासेस हैं शेड्यूल कास्ट के अंदर, वो कोटे का बेनिफिट उन तक नहीं पहुंच पा रहा है, क्योंकि जो धन संपन्न है वो आज बेहतर कोचिंग्स की मदद से, अच्छी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में पढ़ाई की मदद से, अच्छे शहरों में रहने की वजह से वो कोटे का बेनिफिट हार्नेस कर लेते हैं। जबकि जो जेन्युइनली जिस पर्पज़ के लिए वो कोटा अकॉर्ड किया गया है वो आज उसी कैटेगरी के अंदर फॉल कर रहे हैं, उन लोगों तक नहीं पहुंच रहा। तो कोटे में ही एग्जिस्ट करके एक क्लास कोटे में ही एग्जिस्ट कर रही जेन्युइनली डिप्राइव्ड क्लास का हिस्सा खा रहे हैं, ऐसा कहा जाता है। तो इसमें फिर बहुत सारी बातें हुई हैं, आपने देखा, मैंने आपको पीछे सुप्रीम कोर्ट के कई जजमेंट्स भी पढ़ाए, समझाए कि भाई ये कहा गया कि इसमें भी एक इकोनॉमिक ग्राउंड लाना चाहिए एससी कोटे के अंदर। ऐसे विचार आ रहे हैं अलग-अलग स्तर पर। अभी ऐसा कुछ हुआ नहीं है कि भाई इकोनॉमी का ग्राउंड आना चाहिए एससी कोटे के अंदर। अभी तक रूल ये है कि अगर आप एससी हैं रजिस्टर्ड तो फिर आपको वो कोटा मिलेगा, इसमें आपकी इकोनॉमिक कंडीशन नहीं देखी जाती। लेकिन ओबीसी कैटेगरी में क्रीमी लेयर फॉर्मूला पहले दिन से एग्जिस्ट कर रहा है, क्योंकि इंदिरा साहनी केस में क्रीमी लेयर की बात भी हुई थी। क्रीमी लेयर की सीलिंग बढ़ रही है डे बाय डे, जैसे 8 लाख तक की सीलिंग की गई है, पहले 4 लाख तक की सीलिंग होती थी। 8 लाख तक की अगर आपकी सालाना आमदनी है आपके घर परिवार की मिला करके, तो फिर आप ओबीसी कैटेगरी को क्लेम नहीं कर सकते हैं, ऐसा है। तो उसमें क्रीमी लेयर है। But S C S T quota में अभी तक इकोनॉमिक बैकग्राउंड के आधार पर किसी तरह की कोई क्रीमी लेयर एग्जिस्ट नहीं करती, वो आपको मिलेगी। अब उसी में सरकार ये भी कह रही है, लंबे समय से इस बात की बात है कि ओबीसी कैटेगरी का 27% का कोटा तो बहुत बहुत प्रबल स्तर पर जो ओबीसी ही हैं बड़ी डिप्राइव कंडीशन में, उन तक ही नहीं पहुंच रहा, कैसे पहुंचाया जाए? तो ओबीसी के 27% के कोटे के अंदर रहते ही ओबीसी कास्ट को सब कैटेगराइज करना है, ओबीसी की कास्ट को सब कैटेगराइज करना है। वो कैसे करना है सब कैटेगराइज, उनको आइडेंटिफाई कैसे करना है, वो पैरामीटर क्या होगा, असेसमेंट का लेवल क्या होगा कि कैसे कैसे किस किस सेगमेंट को कितना कोटा जाना चाहिए 27% का।
उसके लिए 2017 में ये Rohini Commission नरेंद्र मोदी सरकार ने बनाया। और चेयरमैन जी रोहिणी को ही, रिटायर्ड चीफ जस्टिस को ही चुना गया दिल्ली हाई कोर्ट के, क्योंकि वो स्वयं ओबीसी कम्युनिटी से आते हैं, तो ये भी माना जाएगा कि फेयर कंक्लूजन्स होंगी, फेयर असेसमेंट कंडक्ट किया जाएगा। ये एक इंपॉर्टेंट। तो Rohini Commission आपको क्वेश्चन पूछे किसके लिए आया है? सब कैटेगराइजेशन, ओबीसी नहीं, sub categorisation of the OBC quota. कौन है? जी रोहिणी, रिटायर्ड चीफ जस्टिस हैं दिल्ली हाई कोर्ट के, खुद भी ओबीसी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, ओके। अब उनके तहत जो चीजें हमें निकल करके आ रही हैं वो क्या है, इसका पर्पस क्या था? To examine the equitable redistribution of 27% quota. ऐसे ही एक स्टेटमेंट आएगी चार में से जो आपको करेक्ट करनी है। इक्विटेबल, यहाँ पे वर्ड देखिए, इक्विटेबल रीडिस्ट्रीब्यूशन। 27% कोटा पहले ग्रॉस था, कित-, किसको ग्रॉस था? आज भारत वर्ष में देखें तो छब्बीस सौ तैंतीस, two thousand six hundred thirty three OBC caste हैं सेंट्रल लिस्ट में। ये 27% कोटा बस इनको दे दिया गया। अब ये नहीं देखा कि 2633 में से सिर्फ कोई ऐसी पच्चीस, 25 कास्ट ही हैं जो मेजर ले जा रही हैं, या कोई 100 कास्ट ही है मेजर, नहीं, सबको 2633 को दे दिया गया। 2633 कास्ट ग्रुप अपने अंदर कंपीट करते रहे और बेनिफिट लेते रहे। लेकिन अब इस 2633 का सब कैटेगराइजेशन करेंगे, और सब कैटेगराइजेशन का कर, करने का पर्पस क्या है कि जो डिप्राइव्ड है, जो तक आज दिन तक लाभ नहीं पहुंचा उस तक भी पहुंचे, तो ये इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन करना है। तो बट ये रीडिस्ट्रीब्यूशन है क्योंकि पहले ही डिस्ट्रीब्यूट कर दी गई थी सीट इनको कोटे के नाम पर 27%। अब उस 27% को रीडिस्ट्रीब्यूट करना है इक्विटेबल मैनर में, ताकि हर किसी तक लाभ पहुंच सके। बात समझ में आ गई? कितनी है ओबीसी कास्ट हमारे देश में इस समय? 2633। ये फिगर याद रखनी पड़ेगी, लगभग लगभग इतनी है। और to examine the equitable redistribution of 27% quota के लिए कौन सा कमीशन बना है? Rohini Commission. क्या है 27% quota? Jobs and seats in the central government funded institutes, इन इनके लिए ही ये 27% कोटा है। क्या करेंगे अब ये Rohini Commission ने क्या दी है अपनी रिपोर्ट? परसों क्या आ रहा है, इन्होंने 4 सब कैटेगरीज प्रोवाइड कर दी, 4 सब कैटेगरीज। अब ये 4 सब कैटेगरीज का क्या करेंगे? मार्च महीने से ये भिन्न राज्यों के साथ, सभी राज्यों के साथ कंसल्टेशन प्रोसेस स्टार्ट करेंगे, ताकि उन्हें स्वीकार समझाया जाए, मनाया जाए, उनकी स्वीकृति ली जाए कि हाँ 4 सब कैटेगराइजेशन फार्मूला लागू होगा। ओके, तो राज्यों के साथ विचार शुरू होंगे अब इस मामले को लेकर के। तो अब इसमें 4 सब कैटेगरी जो कौन सी है, सिंपली ऐसी कैटेगरी है, कैटेगरी 1, कैटेगरी 2, कैटेगरी 3, कैटेगरी 4। कैटेगरी 1 को कितना परसेंट दे दिया? 27% में से 2%। कैटेगरी 2 को 6%, कैटेगरी 3 को 9%, कैटेगरी 4 को 10%, टोटल मिलके हो गया 27%। अब कैटेगरी 1 में कितने कास्ट ग्रुप आते हैं वो देखने की जरूरत है। कैटेगरी 1 में 1674, 1674 कास्ट आती हैं, और हैरानी की बात 2% दिया गया।
परसेंट दिया गया।
लेकिन कास्ट 1674 आती है। अब सोच के देखो, एक ओबीसी कास्ट है, ठीक है, उसमें मैं उस, उस ओबीसी कास्ट के मेंबर ही 10 हैं बस, वो कम्युनिटी इतनी सी है। लेकिन कोई एक ओबीसी कास्ट है मान लीजिए, वो तो करोड़ों में उनकी जनसंख्या। Number of OBC caste is different thing, उनकी पॉपुलेशन होना is a different thing. Number of OBC caste can be many, दस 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 कास्ट, एक एक कास्ट के दस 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 करके टोटल 10 कास्ट हो गई और मेंबर कितने हुए, सिर्फ 100। लेकिन एक ही कास्ट के 1 लाख मेंबर हैं, तो पॉपुलेशन कितनी हुई? So population of the particular OBC caste is different thing, total number of OBC caste that is a different thing. इसको कंफ्यूज नहीं करना, ये फिगर आपको उलझा सकती थी कि देखिए इसमें तो 1674 कास्ट हैं और इनको दे रहे हैं 2%। ये कौन से हैं कैटेगरी 1 में सबसे पहले किनको रखा है, ones who have not benefited from the quota, जिनको आज दिन तक ये जो कोटे का लाभ प्रॉपर नहीं मिला है वो डाले गए हैं कैटेगरी 1 के अंदर, जो कि 1674 कास्ट ऐसी हैं, मतलब 2633 में से 1674 ऐसी ही हैं जिनको लाभ ही नहीं मिल रहा था। यहाँ से आपको नीड फील हो गई सब कैटेगराइजेशन की, तो यूजलेस तो नहीं है कमीशन बनाना, उसका पर्पस था। यहाँ से अब ये क्लियर हो रहा है आज की डेट में कि हमें हमारे रिजर्वेशन सिस्टम को और भी प्रभावी बनाने के लिए, अब ग्रास रूट लेवल तक पहुँचने के लिए, जेन्युइनली पॉवर्टी एलिविएशन के लिए, रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द रिसोर्सेज को सोशलिस्ट पैटर्न पर करने के लिए, now we really need a sub categorisation of the old quota system, otherwise काम खराब हो जाएगा। अदरवाइज फिर वो सेक्शंस जो ग्रास रूट लेवल पे खड़ा था वो हमेशा वही रह जाएगा और कंट्री की इकोनॉमी को सस्टेनेंस कभी मिलने वाला नहीं है, क्योंकि एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन वहाँ रिसाइड कर रही है उस सेगमेंट के अंदर। और अगर आप अपनी कंट्री की इकोनॉमी को चलायमान बनाए रखना चाहते हैं, हमेशा सेल्फ सस्टेनिंग बनाए रखना चाहते हैं, तो अब समय आ गया है उनके हाथ में परचेजिंग पावर देने का। तो उनको अपलिफ्ट किए बिना ये नहीं हो सकता। क्लाइमेट को कंट्रोल करना है, अगर किसी भी फील्ड में आपको आगे बढ़ना है उस कम्युनिटी तक जाना होगा। जब तक वो एलपीजी यूज़ नहीं करेंगे तब तक आप उन लकड़ियों को जलते हुए देखते ही रहेंगे। लकड़ियाँ चुनने बिनने का सिलसिला चलता रहेगा और कितनी भी इंडस्ट्री आप उन इलाकों तक ले जाएं वो सर्वाइव नहीं हो पाएंगे अगर वहाँ से लोकली क्रिएटेड डिमांड्स नहीं आएंगी और वहाँ से अगर स्किल्ड और टैलेंटेड पूल नहीं डेवलप होगा जो वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करेगा, और तो फिर आप उनको बाहर से सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम के तहत सपोर्ट मैकेनिज्म 1500 रुपये महीना या 1000 रुपये महीना या सब्सिडी दे दे करके देश नहीं चला सकते। आपको वहाँ पर रोज़गार ले जाने हैं, उसका नियम ही ये है कि पहले आपको उन इलाकों में बसे लोगों को सरकारी योजनाओं का लाभ देकर के अपलिफ्ट करना होगा ताकि वो शिक्षित हो जाएं, स्किल्ड हो जाएं, टैलेंटेड हो जाएं, जो वहाँ लगने वाली कंपनियों को और उनके द्वारा उत्पन्न रोज़गार को सर्व करें। जब वो रोज़गार करने लग जाएंगे तो फिर वो अपनी मांग खुद पैदा करेंगे और उस मांग को सर्व करेंगे वहाँ के बाज़ार और कंपनियाँ। इस तरह से वो क्षेत्र भी बढ़ पड़ेगा विकास की यात्रा की ओर।
और तब जाकर के आप देश की जो सरकारें हैं उन पर वो बर्डन जो सब्सिडीज़ के हैं वो कम होंगे उस स्तर पर, वो इनोवेशन की तरफ सब्सिडीज़ लगाएँगी, तब आप क्लाइमेट को कंट्रोल कर पाएँगे, तब आप पॉल्यूशन को मिटिगेट कर पाएँगे, तब आप नेचुरल डिजास्टर्स को भी कंटेन कर पाएँगे, मिटिगेट कर पाएँगे, तब we can plan the country better. इसके लिए we have to provide the sub categorisation, it is very important. मैं इस लेक्चर में उतना नहीं जाना चाहता वाइड, ये एक शॉर्ट क्लिप लेक्चर ही रखना है अपन को, वरना तो इस पर हम बहुत वाइड जा सकते थे कि इसकी नीड ही क्या है। तो that is a matter of discussion for another topic. तो ये सब कैटेगराइजेशन की नीड है, यहाँ से इस आंकड़े से क्लियर हो गया। आंकड़ों को कैसे पढ़ना है, स्टैटिस्टिक्स को, स्टैटिस्टिक्स को कैसे पढ़ना है पता लग रहा है। इनको दिया गया है कितना, 2%। अगला कैटेगरी 2 में 534 कास्ट हैं, 6% दिया गया है। कैटेगरी 3 में 328 कास्ट हैं, 9% दिया गया है। कैटेगरी 4 में 97 कास्ट ओनली, 10% दे दिया गया है। ओनली 97% कास्ट ग्रुप और 10% दे दिया गया है। ये सुनकर के आपको ऐसा लग सकता है कि पार्शियलिटी कर दी गई। वो 97% caste group is the dominant caste group, उनकी जनसंख्या बहुत अधिक है, जनसंख्या बहुत अधिक है। आप कोई भी ऐसा आंकड़ा, कोई भी ऐसी फिगर नहीं ला सकते जो थ्योरेटिकली किसी को प्लीज कर दे। जो चीज़ प्रैक्टिकली एक्सेप्टेबल नहीं होगी, जिसमें प्रैक्टिकल आंकड़े नहीं ध्यान दिए जाएँगे कि पॉपुलेशन के नंबर कितने हैं, वो इन इटसेल्फ उस ओबीसी कम्युनिटी को भी स्वीकार नहीं होगी। और फिर एक और लंबा अंतराल, एक और नया संघर्ष, दिल्ली का एक और नया बॉर्डर। देश ऐसे ही चलेगा, देश ऐसे नहीं चल सकता। देश को चलना पड़ेगा नीतियों पर अमल करके। तो नीतियां उस वे में प्रैक्टिकल होनी चाहिए। आई बात समझ में, इस बात को समझिए। तो इसमें मैंने नोट बना करके लिखा, क्योंकि अखबार में लिखा था कि least number of caste in category 4, least number of caste कहां पर है? कैटेगरी 4। ये डोमिनेंट ओबीसीज हैं। डोमिनेंट ओबीसीज का मतलब कि जनसंख्या में सोलह सौ चौहत्तर जो छब्बीस सौ तैंतीस कैटेगरी हैं सारी, उनमें अगर आप सारी कैटेगरियों को खड़ा कर दो ग्राउंड में तो सबसे ज़्यादा नंबरिंग जिनकी दिखेगी population wise, they so they are the dominant. So dominant OBCs with large population, ज़्यादा पॉपुलेशन है तो लार्जेस्ट चंक 10% इसको गया है। आई बात समझ में? डोमिनेंट ओबीसी कैटेगरी कौन सी है? कैटेगरी 4, लार्ज पॉपुलेशन है इनकी और इनको 10% चंक दिया गया है पूरे 27% का। ओके, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो इसी तरह से चलता है। अगला आप अगला क्वेश्चन आएगा, क्या पहली बार सब कैटेगराइजेशन हो रहा है? क्या इसके पहले सब कैटेगराइजेशन कहीं और नहीं हुआ है? या अगला क्वेश्चन आ सकता है, क्या राज्यों के स्तर पर पहले से सब कैटेगराइजेशन चल रहा है? हाँ, भारत में ऐसे 11 राज्य हैं जो ऑलरेडी सब कैटेगराइजेशन इंप्लीमेंट कर रहे हैं। ओबीसी कोटा देते समय वो ऑलरेडी सब कैटेगराइजेशन दे रहे हैं। ओबीसी कोटा राज्यों में भी मिलता है। आपने पंजाब, अब आप पंजाब का या किसी भी स्टेट का पीसीएस दीजिए, एक ओबीसी कोटा उसका होगा। आप देश के स्तर पर आईएएस दीजिए, एक ओबीसी कोटा उसका होगा। तो एक सेंट्रल लेवल पे, स्टेट लेवल पे, और इस तरह की स्टेट लेवल की एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में या स्टेट लेवल की गवर्नमेंट सर्विसेज में ओबीसी कोटा देते समय ऑलरेडी भारत के 11 राज्य ऐसे हैं जो ओबीसी सब कैटेगराइजेशन की पालना कर रहे हैं। इसे केंद्र के स्तर पर पालना करने के लिए Rohini Commission बना है।
तो ऐसा नहीं है कि ये एक्सेप्शनल केस है, ऑलरेडी ग्यारह राज्य इसकी पालना कर रहे हैं, इस बात का ख्याल रखना है आपको। असेसमेंट क्या पाता है, Rohini Commission की क्या असेसमेंट निकल करके आती है? असेसमेंट वन ये कहता है कि पिछले पाँच वर्षों में over the past five years just ten caste group, सिर्फ और सिर्फ दस कास्ट ग्रुप जो हैं वन फोर्थ बेनिफिशियरी हैं ट्वेंटी सेवन परसेंट कोटा के। सत्ताईस परसेंट कोटा जो है उसको अगर सौ परसेंट पर लेता हूँ तो उसके पच्चीस परसेंट का लाभ सिर्फ और सिर्फ दस कास्ट ग्रुप ही लेकर के जा रही। इमेजिन करिए, ओनली टेन कास्ट पच्चीस परसेंट लाभ उठा करके जा रही। इसके अलावा आगे थर्टी सेवन कास्ट ग्रुप ऐसे हैं जिनको सिक्सटी सिक्स परसेंट लाभ पहुंच रहा है, टू थर्ड, टू थर्ड लाभ कौन लेकर के जा रही हैं? थर्टी सेवन कास्ट ग्रुप। और हंड्रेड कास्ट ग्रुप ऐसी हैं जो थ्री फोर्थ सेवेंटी फाइव परसेंट लाभ उठा करके जा रही हैं, हंड्रेड कास्ट ग्रुप। अगर hundred plus thirty seven plus ten इनको निकाल दूं तो छब्बीस सौ तैंतीस में से बची हुई चौबीस सौ छियासी कास्ट ग्रुप ऐसी हैं जो वन फोर्थ कोटे में सीमित हैं। आई बात समझ में? सिर्फ और सिर्फ वन फोर्थ कोटा पच्चीस परसेंट किनको मिल रहा है, टोटल चौबीस सौ छियासी को। और इनमें से भी अब ये आप कहेंगे कि ये बहुत, ये भी चलिए ठीक नहीं, इस चौबीस सौ छियासी जिसको केवल पच्चीस परसेंट उस पूरे पाई में से पच्चीस परसेंट पाई इनके हाथ में आती है, चौबीस सौ छियासी के हाथ में, उसमें से भी इसमें इसके अंदर हजार तो ऐसी कास्ट हैं जिनको आज दिन तक कोई रिप्रेजेंटेशन कहीं मिला ही नहीं, ना एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में और ना कहीं जॉब्स में। मतलब चौबीस सौ छियासी पहले तो टिके ही एक चौथाई पर हैं, उसमें से भी हजार ऐसे हैं जिनका कोई रिप्रेजेंटेशन कहीं दूर दूर तक नजर ही नहीं आ रहा है। इसके लिए सब Categorisation is required. आई बात समझ में? ये एक पॉइंट। कुल मिलाकर के अगर खेल खेलें, खेल देखें तो शुरुआती एक सौ सैंतीस, एक सौ सैंतालीस, डेढ़ सौ के अराउंड ओबीसी कैटेगरीज ऐसी हैं जो कोटे का पूरा मजा ले रही हैं, खींच रही हैं काम, और बाकी ऐसे ही चल रहा है बस। लगभग चौबीस सौ के अराउंड ओबीसी कैटेगरीज ऐसी हैं जिनका आता पता लग नहीं रहा है, उनमें से हजार तो पुख्ता ही हैं कि कहीं है ही नहीं, उन तक फ़ायदा कैसे पहुंचाएंगे फिर? उन तक फ़ायदा तो कभी पहुंचना ही नहीं है सब Categorisation. लेकिन यहाँ पर बस सब Categorisation को कोई राजनीतिक हथकंडा ना बना ले बस कि जिन जिन राज्यों में अब चुनाव हैं वहाँ जा करके वहाँ पर कौन सी डोमिनेटिंग ओबीसी है उसको ला करके बैठा करके कोटा दे देंगे और फिर कहेंगे हमने इसको ये किया, ये ठीक नहीं। अब उसके लिए इसको प्रमाणित करने के लिए बहुत से तंत्र होते हैं। देखिए कमीशन होता है, कमीशन में डिफरेंट डिफरेंट जो अदर मेंबर हैं वो अपने अपने क्षेत्र के बहुत बड़े एक्सपर्ट्स हैं। फिर रिटायर्ड चीफ जस्टिस को आपने चेयरमैन बनाया हुआ है दिल्ली हाई कोर्ट से, फिर आपने ओबीसी कम्युनिटी के ही एक मेंबर को चुना कि वो चेयरमैनशिप दे, फिर उसके बाद असेसमेंट्स की गई हैं, वो आंकड़े रखे गए आपके सामने, उसके बाद फिर सिलसिलेवार तरीके से राज्यों के साथ विचार चलेगा, उसके बाद जाकर के कुछ होगा। अब फिर उसके बाद ये भी जरूरी है कि फिर ऑपोजिशन या अलग लोग भी फिर पॉलिटिक्स ना करें। पहले तो सरकारें पॉलिटिक्स ना करें, फिर ऑपोजिशन वाले भी ना करें, क्योंकि देश तो दोनों से मिलकर चलेगा। अब हर कोई घुस जाएगा अपनी पॉलिटिक्स लेके, फिर तो देश तो चलने से रहा।
आई बात समझ में?
Yes sir.
इतना ही आंकड़ा यहाँ पर आकर के खड़ा है और कोई आंकड़ा नहीं है। इतनी कहानी आपको समझ में आ गई।
Yes sir.
आने वाले समय में आप इस पर अमल होते देख सकते हैं एक पॉइंट के बाद। ओके, चलिए रोकिए।
Yes sir.